Prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। वीकेंड चर्चा में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। उत्तर प्रदेश देश की राजनीति का वो केंद्र जहां से ही केंद्र की कुर्सी की चाबी मिलती है। इसी के रास्ते केंद्र की सत्ता जाती है और इसी रास्ते पर आगे बढ़कर हम देश में सबसे बड़े आसन पर बैठ सकते हैं, यानी प्रधानमंत्री की कुर्सी तक। और निश्चित रूप से जब चौबीस चुनाव आने वाला है तो उत्तर प्रदेश में जो सियासी सरगर्मियां हैं वो शुरू हो गई हैं। साथ ही साथ यहाँ पर कुछ अलग तरह की व्यवस्थाओं को देखते हुए भी काम होने शुरू हो गए हैं। चूँकि उत्तर प्रदेश में सैंतीस साल पुराने मिथक को तोड़कर जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी ने यहाँ पर दोबारा सत्ता में आसीन हुई है, उसके बाद मुख्यमंत्री पहले प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ, जो कि दोबारा इस कुर्सी पर आसीन हुए लगातार। सहयोग कहें या मेहनत कहें, फिलहाल जो भी कहें फैसला जनता जनार्दन ने लिया है। और दो हज़ार सत्रह के बाद दो हज़ार बाईस में भी उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी ने अपना परचम लहराया। महत्वपूर्ण चर्चा का विषय आज ये है कि उत्तर प्रदेश में तमाम तरह के इस समय विकास के नए नए आयाम चल रहे हैं, योजनाएं चल रही हैं और साथ ही चल रहा है डेंगू भी। हालांकि डेंगू को लेकर सरकार प्रयास कर रही है, तमाम तरह की व्यवस्थाओं को दुरुस्त करने में लगी हुई है। उत्तर प्रदेश सरकार के स्वास्थ्य मंत्री और डिप्टी सी एम ब्रजेश पाठक भी समय समय पर जा जाकर चीज़ों को दुरुस्त करने का निर्देश दे रहे हैं और बेहतर करते नजर आ रहे हैं। पर इसके साथ साथ एक चर्चा और शुरू हो गई है, वो चर्चा शुरू हो गई है आने वाले समय में इंवेस्टर समिट की। इंवेस्टर समिट होती है, पहले भी कई साल लगातार हुई है और उसका लाभ जो है वो ही प्रदेश को मिला है। निवेश आता है, निवेश से व्यापार को मौका मिलता है, बढ़ोतरी होती है और कहीं ना कहीं यहाँ पर रोजगार सृजन का जो काम होता है उसमें भी काफ़ी गति आती है। तो निश्चित रूप से जब इंवेस्टर समिट होती है तो उसका लाभ भी प्रदेश को मिलता है। जैसा कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने एक बात स्पष्ट की है कि अब प्रदेश को एक ट्रिलियन इकोनॉमी की अर्थव्यवस्था बनाने के लिए प्रतिबद्ध है। उत्तर प्रदेश को एक ट्रिलियन इकोनॉमी जरूर बनाएंगे और लगातार उस पर काम चल रहा है। अगर पिछले इंवेस्टर समिट की बात करें तो लगभग लगभग साढ़े पाँच छः लाख के करोड़ के लगभग लगभग निवेश की बात हुई थी और जुटाया गया। पर इस बार मुख्यमंत्री ने एक अलग लक्ष्य रखा है। जब पच्चीस मई दो हज़ार बाईस को उन्होंने अपने दूसरे कार्यकाल की शपथ ली थी, तब उन्होंने कहा था कि इस बार का कार्यकाल हमारा और सक्रिय रहने वाला है, क्योंकि यहाँ पर हम सौ दिन के रोड मैप, तीन महीने के रोड मैप, छः महीने के रोड मैप और एक साल के रोड मैप के हिसाब से काम करेंगे और वही काम हो भी रहा है। और निश्चित रूप से अब तेईस में इंवेस्टर समिट प्रस्तावित है, हालांकि अभी डेट फाइनल नहीं हुई, पर कहीं ना कहीं ये जनवरी फरवरी में हो सकती है।
तो इसको लेकर भी अब उत्तर प्रदेश सरकार सजग है और सजग होने के तहत अब एक पुरानी व्यवस्था हमारे देश में रहती है, जब हम किसी को आमंत्रित करते तो उसका लाभ मिलता है, पर अगर उसके हम घर जाकर उसको आमंत्रित करते तो कहीं ना कहीं उसका लाभ भी हमको मिलता है और लोग समझते हैं कि हाँ यही सही बुलावे का तरीका है। हालांकि यहाँ पर किसी सारे विवाह का कार्यक्रम नहीं, यहाँ पर इंवेस्टर समिट में निवेश के लिए आमंत्रित करना है और उनको भरोसा दिलाना है कि उत्तर प्रदेश सबसे बेहतर जगह है देश में जहाँ पर आप निवेश कर सकते हैं। जिसको लेकर अब मुख्यमंत्री ने कहा है कि इंवेस्टर समिट में इस बार दस लाख करोड़ का लक्ष्य रखा गया है, जिसको लेकर अब जो एक्शन प्लान है वो अलग तरीके से यहाँ पर डिजाइन किया गया है। मुख्यमंत्री अपने पंद्रह मंत्रियों के साथ अंतर्राष्ट्रीय शहरों का दौरा करेंगे। छब्बीस अंतर्राष्ट्रीय शहरों का दौरा होगा। उस दौरे में अलग अलग जगहों पर जाया जाएगा और वहाँ पर जो निवेशक है उनसे चर्चा की जाएगी, उन्हें भरोसा दिलाया जाएगा कि उत्तर प्रदेश उनके लिए एक अच्छी पसंद है निवेश करने के लिए। सरल सिस्टम रहेगा निवेश का, तमाम सुविधाएं उनको दी जाएंगी, जिससे कि जो प्रदेश की अर्थव्यवस्था वो तो बेहतर हो और जो निवेशक कंपनी है उसको भी यहाँ पर लाभ मिले, क्योंकि हर कंपनी चाहती है कि उसको लाभ मिले और यहाँ पर प्रक्रिया वही होनी भी चाहिए। तो यहाँ पर अगर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की बात करें तो मुख्यमंत्री स्वयं ब्रिटेन जाएंगे, अमेरिका जाएंगे, deputy C M Brajesh Pathak Brazil जाएंगे और केशव प्रसाद मौर्य पेरिस जाएंगे। उनके साथ साथ तमाम और मंत्री भी इस कार्यक्रम में जाएंगे और वहाँ पर अठारह नवंबर से लेकर बीस दिसंबर तक का एक कार्यक्रम रहेगा और इस कार्यक्रम के चलते छब्बीस अंतर्राष्ट्रीय शहरों का दौरा होगा, वहाँ पर मिलेंगे। हालांकि पहले भी निवेशक राजधानी लखनऊ आए हैं, मुलाकात हुई है, तमाम व्यापारिक व्यवस्थाओं पर चर्चा हुई है, पर यहाँ पर अब एक नई पहल के तहत एक कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है, जिसके तहत अठारह नवंबर से बीस दिसंबर तक मुख्यमंत्री अपने मंत्रियों के साथ जाएंगे और वहाँ पर निवेश के लिए आमंत्रित करेंगे। महत्वपूर्ण चर्चा का विषय है और चर्चा के लिए हमारे साथ मेहमान जुड़ चुके हैं, आपको रूबरू करा दूँ। हमारे साथ नेता भाजपा के रूप में यहाँ पर प्रसाद मिश्रा कुशल अपना पक्ष रखेंगे, रविन्द्र प्रताप भाई सपा से अपना पक्ष रखेंगे और अभिमन्यु त्यागी भाई कांग्रेस पार्टी अपना पक्ष रखेंगे। आप सभी मेहमानों का बहुत बहुत स्वागत है। तो पहला सवाल हमारा रहेगा प्रशांत मिश्रा से। प्रशांत भाई, यहाँ पर इंवेस्टर समिट की चर्चा शुरू हो गई है, जनवरी फरवरी आने वाली है और मुख्यमंत्री यहाँ पर एक नई पटकथा रचने जा रहे हैं और स्वयं जा रहे हैं, मंत्रियों को लेके जा रहे हैं और दस लाख करोड़ का यहाँ लक्ष्य रखा गया है। तो जो पुरानी समिट रही उसमें भी काफ़ी बड़े लक्ष्य रखे गए थे और कितना क्या व्यवस्थाएं रहीं, तब भी बीच में कोरोना जरूर आया है, कोरोना ने तमाम चीज़ों को ख़राब किया है, पर दस लाख करोड़ का लक्ष्य पूरा कैसे होगा और कैसे भरोसा दिलाएंगे कि यहाँ पर सब बेहतर है और निश्चित रूप से आप यहाँ पर निवेश कर सकते हैं?
बहुत बहुत धन्यवाद गौरव जी चर्चा में आमंत्रित करने के लिए।
जी।
निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी की उत्तर प्रदेश में सरकार है, योगी आदित्यनाथ जी की सरकार है और भारतीय जनता पार्टी उत्तर प्रदेश में रोजगार सृजन के लिए नित नए नए प्रयास कर रही है।
जी। जी।
उसके उसी के तहत उत्तर प्रदेश में लगातार सभी शहरों में रोजगार की व्यवस्था के लिए चिंतन हो रहा है, रोजगार के मेले लगाए जा रहे हैं।
जी।
भारतीय जनता पार्टी लगातार प्रदेश को विकास के पथ पर अग्रसर कर रही है, उससे भी रोजगार का नव नव रोजगार का सृजन हो रहा है।
जी।
अभी सभी लोगों को पता होता है कि उत्तर प्रदेश और बिहार के लोग पहले ज्यादातर बड़े बड़े शहरों में मजदूरी के लिए, रोजगार के लिए जाते थे, लेकिन भारतीय जनता पार्टी का, हमारे आदरणीय योगी आदित्यनाथ जी का प्रयास है कि जो इंवेस्टर समिट आगामी समय में होने वाली है, जो बाहरी लोग हैं, बाहरी उद्योगपति हैं, उनका पैसा उत्तर प्रदेश में जब लगेगा तो निश्चित रूप से फैक्ट्रियां खुलेंगी और उद्योग धंधे बढ़ेंगे तो उत्तर प्रदेश के युवाओं को, उत्तर प्रदेश के लोगों को रोजगार मिलेगा।
जी। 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 जी।
इसी के लिए भारतीय जनता पार्टी के मुख्यमंत्री आदरणीय योगी आदित्यनाथ जी लगातार चिंतित हैं और इन्हीं सब विषयों को लेकर के आगामी आने वाले समय में वो और हमारे सरकार के विभिन्न मंत्रीगण विभिन्न देशों का दौरा करेंगे।
हम्म। जी।
एक बात अभी आपने कही थी कि एक होता है कि लोग आते हैं और एक होता है कि जब कोई व्यक्ति जा करके किसी को आमंत्रित करता है तो तो किसी के मन में और उत्तर प्रदेश के प्रति एक शुभेच्छा आएगी कि नहीं, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जी अपने मंत्रियों के साथ मुझे अपने प्रदेश में उद्योग धंधे खोलने के लिए आमंत्रित करने आए हैं।
बिल्कुल सही बात है। जी। जी।
तो निश्चित रूप से यदि जो आमंत्रण का भारतीय जनता पार्टी की पहल है, आदरणीय योगी जी की पहल है, वो निश्चित रूप से उत्तर प्रदेश को आगामी आने वाले समय में विकास के पथ पर और रोजगार के पथ पर अग्रसर जरूर करेगी, ऐसा मेरा मानना है।
जी। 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 ठीक है, ठीक है। रविंद्र भाई, आपको भी साहब चीज़ें जानकारी है, पहले भी तमाम समिट आपने देखी हैं और दस लाख करोड़ का यहाँ लक्ष्य रखा गया है और कहा गया है कि अठारह नवंबर से बीस दिसंबर तक अलग अलग अंतर्राष्ट्रीय शहरों में दौरे पर रहेंगे सोलह मंत्री, जिसमें मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ स्वयं शामिल हैं, दोनों डिप्टी सी एम भी हैं।
जी। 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 जी।
कैसा देखते हैं इस बार जो एक नई पटकथा रची है, नई रणनीति बनाई है निवेश को लेकर, दस लाख करोड़ का लक्ष्य भी है, कैसे देखते हैं आप?
जी। इससे पहले दो इंवेस्टर समिति हो चुकी है।
जी।
दो दो हज़ार अठारह में हुआ था, दो हज़ार उन्नीस में हुआ था।
जी। जी।
तो अभी जो मुंगेरी लाल के हसीन सपने दिखा रहे हैं जनता को, तो इससे अच्छा कि पहले दो हज़ार अठारह दो हज़ार उन्नीस को ही देख ले।
हम्म अच्छा। जी।
दो हज़ार अठारह में जो अखबारों में छपवाया उन लोगों ने कि इक्यासी प्रोजेक्ट के द्वारा इकसठ हजार पांच सौ करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट आया है।
जी। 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 जी।
अगर आपको कहीं दिख रहा हो, क्योंकि आपके लोग फील्ड में ज्यादा रहते हैं, तो ये इकसठ हजार पांच सौ करोड़ रुपए का जो इन्वेस्टमेंट आया था दो हज़ार अठारह में कहां पर है वो बता दें।
जी। जी।
फिर आते हैं दो हज़ार उन्नीस में।
जी।
दो हज़ार उन्नीस में बताया गया कि दो सौ दो सौ नब्बे प्रोजेक्ट्स आए।
जी जी
इस दो सौ नब्बे प्रोजेक्ट्स के माध्यम से सड़सठ हजार करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट आया।
हम्म हम्म
यही बता दें कहां पर है
जी
ये सड़सठ सड़सठ हजार करोड़।
जी
आप अपने माध्यम से भी पता लगवा लीजिएगा कि ये अठारह उन्नीस में जो आ गए इकसठ हजार करोड़ रुपए और सड़सठ हजार करोड़ रुपए इन्वेस्टमेंट कहाँ है।
जी जी जी
एक इन्वेस्टमेंट दिखता है लुलु मॉल का,
जी जी
बाकी बाकी कोई इन्वेस्टमेंट नहीं।
ठीक
हमारे मित्र ने कहा भारतीय जनता पार्टी के कि हमारे मुख्यमंत्री जी बहुत चिंतित हैं।
जी।
उस उस चिंता को मैं स्पष्ट कर रहा हूं दो इंडस, दो इंडस्ट्रियल एरिया से।
जी। जी।
एक गी, गीडा इंडस्ट्रियल एरिया है जो मुख्यमंत्री जी का अपना जिला है, दूसरा लखनऊ का इंडस्ट्रियल एरिया संडीला से लगता है।
जी। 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 जी।
दोनों में दो, दोनों की अस्सी परसेंट इकाइयां सिक हो चुकी हैं।
जी।
ये मुख्यमंत्री जी की चिंता है पिछले छह साल की।
जी।
ये तथ्यात्मक आंकड़े हैं।
जी।
इसी तथ्यात्मक आंकड़े में और जोड़ देते हैं कि नीति आयोग क्या कहता है।
जी। जी।
नीति आयोग कहता है कि भारत के दस सबसे गरीब जिलों में चार गरीब जिले उत्तर प्रदेश के हैं।
हम्म अच्छा।
तो हमारे बीजेपी के भाई कह रहे थे कि रोजगार सृजन होगा, तो नीति आयोग से लिख के पूछ लें कि वह गलत है या वो जो बता रहे हैं वो गलत है।
जी। जी। जी।
अब आते हैं आपने जो कहा कि वो इतने जिलों इतने राज्यों में जाके घूमेंगे और दस लाख करोड़ लेके आएंगे।
जी। जी।
तो दस लाख करोड़ जब लेके आएंगे तो फिर हम लोग उसके बाद में बात कर लेंगे, क्योंकि अभी ये, ये जो शेड्यूल किया गया है दस से बारह फरवरी में शेड्यूल किया गया है, अगर कोई बदलाव नहीं आता है तो दो हज़ार तेईस में,
जी। जी। जी जी तेईस में जी।
हाँ दो हज़ार तेईस में शेड्यूल किया गया है।
जी।
अब अब जरा देख लेते हैं कि करने क्या जा रहे हैं, किस देश में जा रहे हैं और किससे पैसा मांग रहे हैं।
जी। जी।
यूनाइटेड किंगडम में जाएंगे पैसा मांगने, जिसके पास अपने अपने लिए पैसा नहीं है।
जी। जी।
वहां सर्वाधिक इन्वेस्टमेंट भारत सरकार का है और यूनाइटेड किंगडम का सबसे अमीर आदमी हिंदुजा बंधु भारत के हैं, छठवें अमीर आदमी लक्ष्मी मित्तल जी भारत के हैं, नौवें अमीर आदमी भारत के हैं।
जी। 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 जी।
उनसे जा रहे हैं पैसा मांगने।
जी।
अब कहाँ जा रहे हैं?
हमें
सिंगापुर में जा रहे हैं पैसा मांगने के लिए।
जी।
लखनऊ से फैजाबाद तक चले जाइए, उतना बड़ा सिंगापुर है, वहां पैसा मांगने जा रहे हैं।
जी।
अब कहाँ जा रहे हैं पैसा मांगने?
अच्छा। जी।
थाईलैंड में पैसा मांगने जा रहे हैं।
जी।
क्या मजाक है?
जी।
मॉरिशस में पैसा मांगने जा रहे हैं, क्या मजाक है ये?
जी।
फिर फिर आपने तीन जगह बताया कि हमारे आदरणीय तीन मुख्यमंत्री जी यूरोप के तीन देशों में जा रहे हैं।
जी।
पूरा पूरा का पूरा यूरोप जो है भयंकर इन्फ्लेशन के और बेरोजगारी के चपेट में है।
जी जी।
पैसा देगा हमको?
जी।
क्या मजाक कर रहे हैं? किस किस बात का मजाक कर रहे हैं? किस बात को बता रहे हैं ये?
जी।
अब आ जाइए, इन्वेस्टमेंट आता के आता कैसे है? पिछली बार जो इन्वेस्टमेंट की कहानियां बताई गई, क्यों नहीं आया?
जी।
इन्वेस्टमेंट आने के दो बड़े कारण होते हैं।
जी।
एक तो कानून व्यवस्था होती है, दूसरे बिजली की उपलब्धता होती है, कच्चे माल का उपलब्धता या ट्रांसपोर्टेशन होता है।
जी। जी। जी।
सबसे पहली कानून व्यवस्था का जो विषय है, कान, कानून व्यवस्था का उत्तर प्रदेश में ये हाल है कि यहाँ की पुलिस भून दी जाती है।
जी। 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 अच्छा।
हेलो
जी, सुन रहा हूँ, सुन, बोलिए भैया बोलिए।
फोन रख दी। की पुलिस भून दी जाती है, बदमाश भून देता है। एक I P S धन उगाही करके एक व्यापारी को आत्महत्या करने के लिए मजबूर कर देता है। गोरख गोरखपुर शहर में एक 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 पुलिस का मध्यम स्तर का अधिकारी जाके एक व्यापार करने के उद्देश्य से गए व्यापारी को होटल में मार डालता है।
जी।
इस कानून व्यवस्था को सुन के कौन आएगा इन्वेस्टमेंट करने के लिए?
अच्छा।
अब आती है ट्रांसपोर्टेशन की व्यवस्था।
हम्म।
आप एक ट्रक ले लीजिए, मेरे साथ बैठ जाइए, नोएडा बॉर्डर से एंटर कर जाइए, लखनऊ तक चलिए। किन्हीं भी किन्हीं भी किन्हीं भी परिस्थिति किन्हीं भी परिस्थितियों में आपको लखनऊ पहुंचने तक पंद्रह हजार रुपए देने पड़ जाएंगे।
जी।
वो सपा की सरकार में होता था,
कौन करेगा?
भाजपा की सरकार में अंडर रोड गाड़ियां चल रही हैं
फोन आता है क्या?
जी।
और किसी को कहीं पर भी एक भी रुपया नहीं देना पड़ रहा।
कौन ऐसे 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 हालत में इन्वेस्टमेंट कोई नहीं करेगा।
मैं मैं आज के समय में ट्रक मालिकों से बातचीत करता हूँ।
प्रशांत मिश्रा जी की आवाज बढ़ाई जाए भाई। जी।
मैं आज
नहीं, वो आवाज बढ़ा दीजिए।
बहुत सारे
मुझे लगता है कि जो जो संस्कारिक जो संस्कारिक व्यक्ति होता है वो बीच में नहीं बोलता है। बीजेपी बीजेपी संस्कारिक पार्टी है, उसको बीच में नहीं बोलना चाहिए।
तो
उन, उनको मौका दे दीजिएगा, वो बोल लेंगे, नहीं तो उनका उनका कुसंस्कार दिखाई पड़ेगा। इसलिए मुझे बोल लेने दीजिए, वो नोट कर ले, हमारे पॉइंट को काट देंगे, अपने आप से काट देंगे। अब आते हैं कि उत्तर प्रदेश में अब तक अब तक उत्तर प्रदेश में हुआ क्या है।
जोड़ो कौन जी।
उत्तर प्रदेश की जो जी डी पी है प्रति व्यक्ति अगर ए, हर व्यक्ति पर थोप दी जाए तो छह हजार सात सौ बानवे रुपए प्रति महीने है।
जी, जी
ये छह साल का ये पूरे छह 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 साल का आंकड़ा है इनका।
जी, अच्छा।
छह साल में करके इन्होंने दिखाया है कि एक व्यक्ति उत्तर प्रदेश का छह हजार
जी
छह हजार सात सौ बानवे रुपए कमाता है।
अच्छा।
तो अगर इतना बड़ा चिंता थी माननीय मुख्यमंत्री जी की या भारतीय जनता पार्टी की, तो ये जो कह रहे थे आय दुगना कर देंगे, इसी को बारह हजार रुपए कर दिए होते।
जी अच्छा, ठीक है ठीक है रविंद्र भाई, ठीक है, अभी आपके बात लेता हूँ।
तो छह साल में तो नहीं कर पाए इसको इसको दुगना।
ठीक है, हमारे अभिमन्यु त्यागी जी जुड़े थे हमारे साथ।
जी ठीक।
अभिमन्यु जी, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? शायद संपर्क नहीं हो पा रहा है। प्रशांत भाई, भाई कह रहे हैं कानून व्यवस्था आपके पास है नहीं, बिजली की उपलब्धता है नहीं, व्यवस्थाएं आपके पास ठीक नहीं है, कैसे आप जो है यहाँ पर दस हज़ार करोड़ का लक्ष्य रखे हैं?
जी, हमारे हमारे समाजवादी पार्टी के मित्रगण ने तथ्य बहुत इकट्ठा कर रखे थे और उन तथ्यों को मैं बड़े ध्यान से सुन रहा था।
जी जी जी
मैं अभी जी डी पी की बात आई, जी डी पी की बात में इन्होंने बताया कि छह हजार सात सौ बानवे रुपया प्रति व्यक्ति साल भर किया है।
जी
जब मैं बताना चाहूंगा कि समाजवादी पार्टी और कांग्रेस की जब मिली जुली सरकार हुआ करती थी तो दो हज़ार ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह के समय पर छब्बीस रुपया प्रति व्यक्ति की डेली की आय थी इनके समय पर।
अच्छा, अच्छा।
और अब आप सोच सकते हैं कि उस समय पर छब्बीस रुपया प्रति व्यक्ति की आय से आज हमारी हमारे सरकार में वो चीज दूनी तिगुनी चौगुनी हुई है। भाजपा सरकार ने लोगों के रोजगार सृजन के लिए पूरा चिंतन किया है।
जी।
दूसरी बात, एक हमारे मित्र ने कही कि पूरे उत्तर प्रदेश में, पूरे देश के दस दस पिछड़े जिलों में से चार जिले उत्तर प्रदेश के हैं पूरे देश में।
जी। जी।
उन दस में मैं बताना चाहूंगा कि पहले आठ हुआ करते थे। जब समाजवादी पार्टी की समाजवादी पार्टी से जब सरकार भारतीय जनता पार्टी की बनी थी तो पूरे उत्तर प्रदेश में अति पिछड़े जनपदों में जो आकांक्षी जनपद हमारे पूरे उत्तर प्रदेश में आते हैं वो आठ हुआ करते थे।
जी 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 अच्छा।
भारतीय जनता पार्टी की पांच साल की सरकार में वो चार रह गए हैं इनके इनके हिसाब से। भारतीय जनता पार्टी लगातार पूरे देश में अपने कार्यप्रणाली को लेकर के, लोगों के रोजगार सृजन को लेकर के लगातार चिंतित है।
हम्म हम्म
इन्होंने बताया दो हज़ार अठारह और उन्नीस, दो हज़ार अठारह उन्नीस में इकसठ हजार पांच सौ करोड़ का इन्होंने बताया कि रोज, रोजगार सृजन के लिए प्रयास हुआ।
जी जी जी
आप जाकर के गांव-गांव में देखेंगे कि शिक्षण व्यवस्था के लिए विभिन्न माध्यमों से, नन्ही कली के माध्यम से विभिन्न जगहों पर स्वास्थ्य की चिंताओं के लिए विभिन्न स्थानों पर शिक्षा के चिंतन के लिए लगातार कार्य सरकार के द्वारा किए जा रहे हैं, जो बाहरी लोगों के द्वारा किए जा रहे हैं, वो किन्हीं न किन्हीं लोगों के द्वारा, किन्हीं न किन्हीं लोगों के इन्वेस्टमेंट के द्वारा किए जा रहे हैं।
जी अच्छा।
और जब समाजवादी पार्टी की सरकार हुआ करती थी तब इन्होंने क्यों चिंतन नहीं कर लिया था? तब तो ये सैफई में ठुमके लगवाने का कार्य करते थे, तब ना इनके पास इंवेस्टर समिट हुआ करती थी, ना इनके पास कोई व्यवस्था हुआ करती थी।
अच्छा। जी जी
ये लोग पूरे पांच साल बारह दो हजार बारह से लेकर सत्रह तक लगातार केवल और केवल भ्रष्टाचार में डूबे रहे और केवल जात विशेष और धर्म के तुष्टिकरण की राजनीति में लगे रहे।
जी जी अच्छा।
इनको न जनता के विकास से मतलब था, न जनता के कार्य से मतलब था।
ठीक है, ठीक है, ठीक है
इन लोगों ने सपा की पांच पांच साल की सरकारों में लगातार ये सब लोग सिर्फ अपना जेब भरने में लगे रहे।
जी। अच्छा,
उस उस जेब भरने के कारण ही जनता ने इन्हें दो हज़ार सत्रह में पटरी से उतार दिया और दो हज़ार बाईस में पूरी तरीके से पटरी से उतार दिया।
ठीक जी, ठीक है।
और अभी उपचुनाव आप देख रहे हैं, उपचुनाव में भी पूरी तरीके से पटरी से उतार दिया।
अब अभिमन्यु जी जुड़ चुके हैं क्या? अभिमन्यु जी, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? स्काइप पर हैं पर शायद, देख लीजिए। अभिमन्यु भाई बोल रहे हैं कि ठुमके लगवा रहे थे और आपको इंवेस्टर समिट याद नहीं आती थी, भ्रष्टाचार पे डूबे
तो मैं वही मैं वही बताना चाहूंगा गौरव जी,
अच्छा, भारतीय भारतीय जनता पार्टी एक प्रशिक्षण देती है, बदनाम बदनाम करिए और राज करिए।
हुए थे। अच्छा, हम्म, अच्छा
आप लोग प्रशिक्षण भी लीजिए।
इन्होंने जैसे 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 मंदिर को मस्जिद बना के गिरा दिया, तो इनकी इनको प्रशिक्षण दिया जाता है।
जी जी
पिछली बातें करनी है तो एक गजट में लिखा हुआ है कि सत्रहवीं शताब्दी में पूरे विश्व का जी डी पी भारत का पच्चीस परसेंट था,
जी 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 जी
तो बी जे पी ने उसको क्यों नहीं पकड़ लिया?
जी जी
पीछे क्या हुआ?
मैं तो वही बता रहा हूँ गौरव जी कि दो
जी जी
समाज बीच में नहीं बोलते हैं आप लोग, सब लोग सब लोग बीच में नहीं बोलते हैं, सब लोग बीच में नहीं बोलते हैं।
हज़ार चार से लेके चौदह के बीच में मैं मैंने स्वयं अपने उससे देखा है कि जब दो हज़ार ग्यारह बारह के समय की मैं बात बता रहा हूँ,
जी
सभ्यता का परिचय, सभ्यता का परिचय दीजिए, अपने
दो हज़ार ग्यारह बारह के समय प्रति व्यक्ति छब्बीस रुपए आई थी।
जी ठीक है।
अपने सभ्यता का परिचय दीजिए। आप बहुत सब राष्ट्रवादी पार्टी है, सुन लीजिए पहले,
मैं भाई
अच्छा
आप सुन लीजिए, मैं बोला नहीं हूँ, सुन लीजिए।
आप
जी
तो आप आप हमने जो किया था खराब किया था, नेहरू जी ने किया था खराब किया था।
जी जी
मैं केवल वो आंकड़े बता रहा हूँ जो पिछले छह साल के लगातार आंकड़े हैं, उसमें
जी
आप अपने सरकार के कार्य आप अपनी सरकार के कार्य कार्यों को गिनाइए भाई, आपको रोका किसने है?
आपने नहीं जोड़ा अभी। ये जो दस लाख करोड़, बोलिए मत, बीच में मत बोलिए, आप सभ्यता का परिचय दीजिए, असभ्य मत बनिए।
जी जी जी
नहीं, मैं सभ्यता का ही परिचय दे रहा हूं और आपकी बातों को मैं बता रहा हूं।
सड़क वाली असभ्यता टीवी पे मत, सड़क वाली असभ्यता टीवी पे मत दिखाइए, सड़क वाली असभ्यता टीवी पे मत दिखाइए।
जी जी
अभी सुन लीजिए, बात सुनिए जो कह रहा हूँ।
आप सड़क, ये पूरा प्रदेश जानता है कि सड़क पर सभ्यता दिखाने का काम कौन पार्टी करती है।
असभ्यता का परिचय मत दीजिए,
जी
भारतीय जनता पार्टी जनता के प्रति चिंतित रहने वाली पार्टी है।
असभ्यता का परिचय मत दीजिए, अपने सरकार की उपलब्धि सुन लीजिए।
जी
आपको प्रदेश के विकास से मतलब नहीं है, आपको सिर्फ और सिर्फ गुंडई, बदमाशी, इन इन्हीं सब विषयों से मतलब है।
इतनी हिम्मत नहीं है कि अपने सरकार की उपलब्धि सुने, पिछली बातें
ठीक है, ठीक है
आप मुझे सभ्यता ना बताइए।
बताएंगे। अपनी सरकार की उपलब्धि सुनने की हिम्मत नहीं है इनमें।
जी
सुनिए हमारी, दस लाख करोड़ रुपए का ऋण जो था
हमारी सरकार की डेढ़ हजार उपलब्धियां हैं।
जी
पिछले पांच सालों में, वो बट्टे खाते में चला गया।
जी अच्छा,
वो नेहरू जी ने किया था, वो माननीय मुलायम सिंह जी ने किया था।
जी
तो दस लाख करोड़ रुपए का जो ऋण चला गया, वही लाने के लिए बता रहे हैं कि हम जा रहे हैं बाहर में। अब इसके आगे भी सुन लीजिए और क्या हुआ। आपने मुझे रोक दिया था, मैं फिर वहीं से चालू हो जाता हूं।
जी
जो उत्तर प्रदेश में
जी
अभी हम थोड़ी देर के लिए भारत की बात कर लें, बेरोजगारी की दर भारत में अक्टूबर में बढ़ के सात दशमलव पांच हो गई है।
जी जी जी
ये इतना अच्छा काम कर रहे हैं केंद्र सरकार और उत्तर प्रदेश सरकार कि बेरोजगारी की दर लगातार बढ़ती चली जा रही है, महंगाई की दर भी लगभग सात दशमलव सात परसेंट होती चली गई जा, जा, जा रही है।
जी जी जी
कौन इन्वेस्टमेंट करेगा आप बताइए?
जी
आप लोग भी किसी चीज से जुड़े हुए हैं, आप लोग भी व्यापारी संस्थान से हैं, क्या आप एक नए नए जगह टीवी चैनल खोलना चाहिएगा?
जी जी जी।
दूसरे दू, दूसरा विषय यह है कि किस विषय पे खोलेंगे।
जी
एक योजना चलाई थी, अभी हमारे बीजेपी के मित्र ने कहा कि एक योजना चलाई थी, जिले जिले में बहुत सारा इन्वेस्टमेंट कर दिया, जो मैंने बताया है उसको बता दिया, वो दिख नहीं रहा कहीं।
जी जी जी।
लेकिन एक योजना चलाई और मेला लगाया गया ओ डी ओ पी,
जी।
ओ डी ओ पी करके एक मेला लगाया गया। ओ डी ओ पी मेला के पांच प्रोडक्ट बता दें, उत्तर प्रदेश में पचहत्तर जिले हैं।
गौरव जी, मैं बताना चाहूंगा
जी।
सहारनपुर में,
जी
कि जब इनकी सरकार हुआ करती
बीच में नहीं
जी
थी तो जो आज रोजगार सृजन के लिए
बोलिएगा, बीच में मत बोलिए, जब आपको नहीं मालूम है आप अपने, आपकी
जी
सरकार काम कर रही है, इनकी
बारी आएगी आप बोल लीजिएगा,
जी
सरकारों में पीडब्ल्यूडी की सड़कें नहीं
आपकी बारी आएगी आप बोलिएगा,
जी
बनती थी, वो कागजों पे बन जाती थी, लोगों का
अपने सरकार की उपलब्धि सुनते रहिए, आप बोल लीजिएगा।
जी
रोजगार प्रभावित होता था।
ये असभ्यता का परिचय मत नहीं
इनकी सरकार में
जी
दीजिए प्लीज, असभ्यता का परिचय मत दीजिए,
बिल्डिंगों में चालीस परसेंट कमीशन लिया जाता था, बीस परसेंट
जी
असभ्यता का परिचय मत दीजिए।
मंत्री जी लेते थे, बीस परसेंट अधिकारी
ठीक है ठीक है
आप आप सुनिए, आंकड़े सुनते रहिए,
लेते थे।
जी।
अपने सरकार के आंकड़े सुनिए।
नहीं, आंकड़े आपके आंकड़े तो मैं सुन ही रहा हूं।
ओडी
आप
जी जी
ओ डी ओ पी में सहारनपुर एक जिला हुआ करता था जहां लकड़ी का सर्वाधिक काम होता था, वह काम भी सड़क के बगल में यमुनानगर में चला गया,
जी जी। अच्छा।
हरियाणा जिले में चला गया। तो पांच पांच ओ डी ओ पी के प्रोडक्ट ये बता दें कि जो पब्लिक का
जी
गौरव जी, मैं इनसे पूछना चाहूंगा हमारे समाजवादी के नेताजी से
कई हजार करोड़ रुपया खर्च लगा के मेला कर दिया इन लोगों ने ओ डी ओ पी
जी
कि सपा सरकार के दस काम कोई ऐसे बता दे जो जनता याद रखने लायक हो।
का। पांच प्रोडक्ट बता दें कि जो ओ डी ओ पी का इनका आया हो।
सर अभी
इनका रिवर फ्रंट
आप
पूछ रहे थे, आप पूछ रहे, ठीक
बना।
सुनिए
है ठीक है। हमारे साथ कांग्रेस के मित्र जुड़ चुके हैं, अभिमन्यु त्यागी, उनको भी बात ले लो भाई, हमारे साथ मेहमान जुड़े हुए हैं।
जी।
अभिमन्यु भाई, भारत जोड़ो यात्रा लगातार चल रही है और यहाँ पर अब इंवेस्टर समिट की तैयारी हो रही है। दस लाख करोड़ का लक्ष्य रखा गया है और इसके लिए मुख्यमंत्री अपने मंत्रियों के साथ छब्बीस देशों की यात्रा पर जाएंगे अठारह नवंबर से बीस दिसंबर तक, और फरवरी में प्रस्तावित है इंवेस्टर समिट। कैसे देखते हैं आप, बेहतर काम यहाँ किया जा रहा है देश को आगे बढ़ाने के लिए, प्रदेश के लिए? जी अभिमन्यु भाई। जी
जय हिंद, वंदे मातरम।
जी।
देखिए, उत्तर प्रदेश में जो इंडस्ट्रियल एरिया हैं, जो एस ई जेड है, वो भारतीय जनता पार्टी ने किसने बनाया, इस पे पहले मंथन हो।
जी, अच्छा, जी।
पहले बताया जाए कि जो मेरठ की स्पोर्ट्स इंडस्ट्री है, जो कानपुर और आगरा का लेदर इंडस्ट्री है, जो मुरादाबाद की ब्रास इंडस्ट्री है, जो कन्नौज की परफ्यूम इंडस्ट्री है, जो लखनऊ की चिकन वर्क इंडस्ट्री है, जो बनारस की एम्ब्रॉयडरी इंडस्ट्री है, उन इंडस्ट्रियों का पतन होने का कारण भाजपा राज में आखिर क्या है?
जी, जी, अच्छा, जी, अच्छा,
आप देखें कि पिछले पांच सालों में जब से भाजपा की सरकार उत्तर प्रदेश में है, तब से एक लाख के करीब एम एस एम ई उद्योग, ये सरकारी आंकड़ा है, वो बंद हो गए हैं। उसका कारण क्या है?
जी,
आपने ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के लिए क्या किया है? क्या नीतियां बनाई है? बिजली की दरें क्या तय करी है? आपने इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए मजबूती के लिए क्या काम किया है? जी एस टी के लिए उन्हें क्या सुविधा दी है? कहीं कुछ भी नहीं है। शोशेबाजी घूमने गए हुए हैं। मोदी जी ने कहीं कुछ देश नहीं गए होंगे तो वहां, या उन्होंने बताया होगा इन देशों में आप घूमिए अच्छा लगेगा, तो सिर्फ घूमने गए हैं।
अच्छा,
पिछले आप छठा साल है इन्हें सत्ता में, कितना इन्वेस्टमेंट इन्होंने कराया?
घूमने जा रहे हैं। अच्छा अच्छा
देखिए, अगर इन्वेस्टमेंट आएगा तो किन चीजों में आएगा?
जी जी
टेक्सटाइल में आएगा, बताइए टेक्सटाइल के लिए क्या कर रहे हैं? जो भारत बहुत बड़ा सिल्क का एक्सपोर्टर है दुनिया में, जो सिल्क को एक्सपोर्ट करता है भारत नंबर वन है, ये बताइए क्या कर रहे हैं?
जी जी
डेयरी उद्योग के लिए कितना इन्वेस्टमेंट लेके आएंगे?
जी
इलेक्ट्रिक व्हीकल मैन्युफैक्चरिंग के लिए कितना इन्वेस्टमेंट भारत उत्तर प्रदेश में हो रहा है, ये जवाब दे।
अच्छा।
बायोफ्यूल के बारे में बताएं, खुद उत्तर प्रदेश में शुगर केन की खेती होती है, इथेनॉल बनता है, ये बताइए भारत से बाहर कितना भेज रहे हैं?
जी
अरे कहीं कोई जवाब नहीं, कोई नीति नहीं, कोई पॉलिसी नहीं, वहां के बैठ गए सत्ता लोलुप लोग है, वाह वाही करने के लिए कुछ भी झूठ बोल देंगे, शोशेबाजी करेंगे, लगातार गुमराह करते
अच्छा
कि पूरे उत्तर प्रदेश में
रहे, झूठी बातों पर सत्ता पाते हैं, लेकिन असली जो मुद्दे वो हमेशा खड़े रहेंगे।
जी
बेरोजगारी क्यों बढ़ रही है उत्तर प्रदेश में?
जी
जो यहाँ का जो व्यापारी है उत्तर प्रदेश का, वो क्यों चौपट हो रहा है?
जी अच्छा।
उनके लिए तो आप माहौल दे नहीं रहे, जो बाहर का आदमी आएगा उसके लिए दे देंगे।
अच्छा
यहाँ के बिजनेसमैनों के लिए माहौल दे दीजिए पहले आप, कृपया करके उनके लिए अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर, अच्छी security, ease of doing business, G S T में रिफॉर्म, अच्छी चीजें उन्हें दे दीजिए।
अच्छा जी
यही हमारा आदरणीय योगी जी से और भाजपा से यही निवेदन है हमारा।
ठीक है। कुशल भाई, कानून व्यवस्था बढ़िया करिए अभी, कह रहे हैं ये लोग, दोनों लोग कह रहे हैं।
गौरव जी गौरव जी कानून व्यवस्था में सबको दर्द हो रहा है कि योगी जी का बुलडोजर चल रहा है, और, और योगी जी का बुलडोजर चल रहा है इसलिए लोगों को दर्द हो रहा है।
अच्छा, दर्द हो रहा है, क्या बात है। हाँ
और दो हज़ार चार से लेकर जब अभी हमारे कांग्रेस के नेताजी बता रहे थे, तो दो हज़ार चार से लेकर चौदह के बीच में पूरे उत्तर प्रदेश में आपको बताना चाहूंगा कि तीस से चालीस परसेंट चीनी मिलें बंद हो गई थी।
हम्म अच्छा।
वो चीनी मिलें चला नहीं पाए दस साल के सरकार में, और समाजवादी पार्टी की सरकार इनकी सहयोगी थी, तब ये दोनों लोग मिलकर के सरकार में चीनी मिलें नहीं चला पाए।
जी। अच्छा।
और जब से उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई है, केंद्र में मोदी जी की सरकार आई है, तब से पूरे उत्तर प्रदेश में सभी चीनी मिलों को चलाने का कार्य भारतीय
जी,
आप चीनी का हमें दाम तो दिला दीजिए, पिछले साल का गन्ने का बकाया रह रहा है।
जनता पार्टी की सरकार ने किया है। और और रही और रही बात जब इनकी रही बात इनकी भारत जोड़ो यात्रा की, तो भारत तो जुड़ा है,
मैं खुद गन्ना किसान हूँ। मेरे भाजपा के प्रवक्ता से निवेदन है कि वो हमारे गन्ने का
जी
भारत तो जुड़ा है। अगर जो राहुल गांधी जी भारत जोड़ो की बात करते हैं
बकाया दिला दे। मैं गन्ना किसान हूँ, उत्तर प्रदेश के गन्ना किसानों का
जी
तो अखंड भारत की बात करें, जो पी ओ के इनके
बकाया क्यों नहीं दिया जा रहा? क्यों
अभिमन्यु जी की आवाज बढ़ाई
समय
चीनी के
जाए।
पर जब गौरव जी
एक्सपोर्ट पर फिर एक साल के लिए रोक लगा दी है?
जी
क्यों लिमिट बढ़ा दी है सरकार ने?
राहुल जी भारत जोड़ो की बात करते हैं, तो इनके
चीनी का दाम क्यों नहीं बढ़ रहा है? जवाब तो
अभिमन्यु
समय में जो
दे हमें।
भाई कुछ बोल रहे हैं, अभिमन्यु भाई प्रवक्ता भाजपा कुछ बोल रहे हैं, बोलिए आप।
पीओके,
कुशल भाई क्या बोल रहे हैं, बोलिए।
मैं कह रहा हूं कि माननीय प्रवक्ता हमारे जो कांग्रेस के हैं वो कह रहे हैं कि राहुल जी भारत जोड़ो यात्रा पर निकले हैं, पूरा देश देख रहा है भारत जोड़ो यात्रा पर निकले हैं।
अच्छा जी
भारत तो आखिर आ, आखिर में जुड़ा हुआ ही है।
अच्छा।
भारत में टूटा क्या है?
जी
जो हिस्सा हमारे देश से टूट गया था उस हिस्से को लाकर ला करके भारत से जोड़ने का कार्य करें।
जी जी
जो इनके कांग्रेस की सरकार में पीओके भारत से चला गया था उस पर कब्जे की बात करें।
अच्छा। अच्छा।
जो दो अखंड भारत की संरचना भारत हम सब देखते हैं, उस अखंड भारत को संकल्पित करने का कार्य करें।
अरे आपको जानकारी ही नहीं है कुछ भी,
अच्छा।
भारत को जैसा पूर्व में भारत की शुरू
तो आप क्यों बैठे हो सत्ता में?
जी
हुआ करता था, भारत सोने की चिड़िया हुआ करता था, जो इनके समय में कांग्रेस का पैसा, जो इनके समय में सरकारी पैसा विदेशों में जाके जमा हो गया, उसको
अच्छा। अच्छा।
अब कहाँ है स्विस बैंक के अकाउंट में कहाँ गया पैसा?
लाने के लिए भाजपा सरकार की मदद करें।
क्या भाजपा के खातों में चला गया वो?
इन्होंने सिर्फ और सिर्फ दस साल की सरकार में समाजवादी पार्टी, कांग्रेस, इनके सहयोगी दलों ने मिल करके सिर्फ और सिर्फ इस देश को लूटने का कार्य किया है।
जी जी अच्छा,
इनके पास ना कोई नीतियां थी ना कोई संबंध थे।
तो जेल में डाल दीजिए ना। जिन्होंने भ्रष्टाचार किया है क्यों खुले घूम रहे हैं वो लोग?
इन्होंने सिर्फ इस देश के कुछ ऐसे लोगों को लाभान्वित करने का कार्य किया है जो इनकी कांग्रेस पार्टी की चाटुकारिता में लगे
आप भ्रष्टाचारियों को क्यों भाजपा ज्वाइन करा रहे हैं? सारे
प्रशांत भाई कुछ
रहते थे।
भ्रष्टाचारी आप ही को क्यों पसंद कर रहे हैं?
प्रशांत भाई कुछ बोल रहे हैं, कांग्रेस प्रवक्ता कुछ बोल रहे हैं, बोले बोले अभिमन्यु भाई।
हम कह रहे हैं, हमारे भाजपा के प्रवक्ता जी ने अच्छी बात कही, चीनी की बात उठाई।
जी जी
हम इनसे कह रहे हैं कि मैं खुद गन्ना किसान हूं, हमारे पिछले साल का गन्ने का बकाया सरकार पे अभी ड्यू है, ये गन्ने का पहले बकाया दिला दे।
जी ठीक है
दूसरी बात, जो चीनी का एक्सपोर्ट के लिए इन्होंने एक साल के लिए फिर रोकथाम लगा दी है।
जी
भाई ऐसे जब चीनी का एक्सपोर्ट ही नहीं होगा तो शुगर मिल कहां से पेमेंट करेंगी और किसानों पे कहां से पैसा आएगा? लगातार कर्जा बढ़ता जा रहा है।
ठीक
इन्होंने चुनाव से पहले वादा किया कि किसानों को सिंचाई के लिए बिजली का जो दाम होगा वो माफ कर देंगे, हाफ कर देंगे, लेकिन कहीं कुछ नहीं, बिजली का दाम उल्टा बढ़ गया।
जी
हर चीज में झूठ बोलते हैं तो झूठे लोग हैं, सत्ता लोलुप लोग हैं, कुछ भी कर सकते हैं।
अच्छा
आप इनसे ये पूछिए कितने इंडस्ट्रियल एरिया बने, सोनभद्र हो, मिर्जापुर हो, गाजियाबाद इंडस्ट्रियल एरिया हो, गौतम बुद्ध नगर इंडस्ट्रियल एरिया हो, लखनऊ इंडस्ट्रियल एरिया हो, बलरामपुर इंडस्ट्रियल एरिया हो, सब कांग्रेस पार्टी ने बनाए।
जी जी जी
ये एक भी इंडस्ट्रियल एरिया ही बता दे, चलो ये बता दे कितने कुटीर उद्योगों को इन्होंने बढ़ावा दिया।
नहीं, हम हम इस बात से इनकार नहीं करते कि कांग्रेस ने इस देश में कुछ बनाया नहीं।
ये बताए सहारनपुर का लकड़ी फर्नीचर उद्योग, सहारनपुर का
जी।
कांग्रेस ने इस देश में बनाया और कांग्रेस ने देश में जम करके भ्रष्टाचार किया।
खिलौना उद्योग कहाँ है, बताइए, ये जवाब दे। ये ये बुनकर उद्योग को बताए, मेरठ हो बनारस का कहाँ है, जवाब दे।
सत्तर सालों तक इनकी सरकार रही, लेकिन उत्तर प्रदेश और बिहार के गरीब व्यक्तियों को, सामान्य व्यक्तियों को, बेरोजगारों को मुंबई और सूरत और पंजाब जाकर के नौकरी करनी पड़ती थी।
कैंची उद्योग के बारे में बात करें, जवाब दे। भदोही के कारपेट उद्योग के बारे में बताए, जवाब दे। सब चौपट कर दिया इन्होंने, इंडस्ट्री पूरी चौपट कर दी है उत्तर प्रदेश में।
अरे अभिमन्यु भाई पूछे दस लाख करोड़ कहाँ से लाएंगे, बस बता दीजिए। रविंद्र भाई पूछ रहे थे।
<laughs> दस लाख करोड़।
दस लाख करोड़ नहीं, अब ये बतावे ना कि ये इनको लग रहा कि नहीं आएगा।
जी ये तो बोल रहा है मुंगेरी लाल के हसीन सपने दिखा रहे हैं आप, रविंद्र भाई बोल रहे हैं।
पूरे उत्तर प्रदेश में यदि दस लाख मुंगेरी लाल के हसीन सपने तो इन्होंने दिखाए हैं, हम तो उसको धरातल पर लाने के लिए लगे हुए हैं।
अच्छा अच्छा
इनकी बारह से लेकर सत्रह तक और चार से लेकर चौदह तक जो सरकार थी वो वो भीषण भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ गई।
जी अच्छा।
इनके समय पर इनके मंत्री जेल में होते थे, इनके यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ मशीनरियों को, इनके नेताओं को सिर्फ और सिर्फ जेब भरने का कार्य किया जाता था।
अच्छा।
जब से मोदी जी आए हैं, उत्तर प्रदेश में योगी जी आए हैं, तब से इन लोगों के अंदर खलबली मच गई है। अभी ये चुनाव लड़ रहे हैं कांग्रेस के लोग, पंजाब में पूरी तरीके से धो चुके हैं, गुजरात में लड़ ही नहीं पा रहे हैं, आम आदमी पार्टी इनसे आगे निकल रही है।
अच्छा। अच्छा।
तो इनकी इनको अगर जो जनता ने स्वीकार किया होता तो दो हज़ार दो हज़ार सत्रह में ये अट्ठाईस से आठ ना
हम्म
तो गुजरात में तो आप हार रहे हैं, इसका मतलब गुजरात में हार रहे, पंजाब हार गए थे,
गए होते, और दो हज़ार बाईस के चुनाव में ये पूरी तरीके से जनता इन्हें नकार न देती।
अरे कुछ बोल रहे हैं अभिमन्यु भाई, आपके लिए कुछ बोल रहे हैं।
आप तो गुजरात हार रहे हैं,
बोले गुजरात हार रही है बीजेपी क्या?
गुजरात तो हार रहे हैं, इसका मतलब पंजाब की तरह।
ये कांग्रेस की बात करें, हम तो वहां लड़ाई लड़ रहे हैं।
माना तो सही आपने, धन्यवाद। मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं, आपने सच्चाई कबूल की।
जी
आप हिमाचल प्रदेश में हार रहे हैं, आज वोटिंग हो रही है।
अच्छा।
गौरव जी, खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे, वही वाला हाल कांग्रेस का
आपने वहां जिस तरह से सेब बागान वालों को गुमराह किया,
अच्छा अच्छा
हो गया है।
जनता आपसे त्रस्त है महंगाई से, भ्रष्टाचार से, पेपर लीक से,
खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे, भाजपा और कांग्रेस
अच्छा
पूरे देश भर में आपने लूट मचा दी है।
गुजरात में आमने सामने लड़ते थे।
मोरबी हादसे ने कलाई खोल
चलिए ठीक है।
भारतीय जनता पार्टी हिमाचल भारतीय जनता पार्टी
दिया आपके भ्रष्टाचार।
हमारे रविंद्र भाई बहुत देर से मुस्कुरा रहे हैं, उनकी बात भी ले ले भाई।
हिमाचल में भी सरकार, गौरव जी गौरव जी हिमाचल में भी भारतीय जनता
रविंद्र भाई बहुत देर से मुस्कुरा रहे हैं, उनकी बात भी ले ले, कुछ बोलना चाह रहे हैं।
मुझे मैं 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 बोलूंगा।
पार्टी सरकार बनाने जा रही है और
बोल बोल प्रधान भाई प्रधान भाई प्रधान भाई प्रधान भाई हमारे हमारे प्रवक्ता सपा भी कुछ बोल रहे हैं, बहुत मुस्कुरा रहा है
और ये जो भारतीय जनता जो प्रवक्ता हैं, ये सभ्यता का परिचय बहुत सभ्य पार्टी से हैं, बहुत राष्ट्रवादी पार्टी से हैं।
जी जी बिल्कुल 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 बिल्कुल
अच्छा,
सभ्यता का परिचय दें, अपने असभ्यता को जनता के सामने न दिखावें।
ठीक है, जी।
मत बोले बीच में जो एक आदमी बोल रहा है सुन लीजिए, इतना धैर्य रखिए। और आपके बारे में बोल रहा है, हमने जो किया था उसका फल हम भुगत रहे हैं और आप हम बता रहे हैं हमको।
जी।
अब जो आपने किया है पिछले आठ साल में वही पूछा जाएगा।
जी जी।
नेहरू जी ने क्या किया था नहीं पूछा जाएगा।
जी।
अब पिछले आठ साल में इन्होंने क्या किया है, इनकी नीति आयोग क्या बताती है उसको सुन लीजिए। अब इनकी नीति आयोग उत्तर प्रदेश के
गौरव जी, हम हर सौ दिन कर रहे हैं
जी। और सुन लीजिए, सुन लीजिए, और प्रधान सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए जवाब जवाब दीजिएगा, जवाब दीजिएगा।
चुप रहिए। आप चुप रहिए, सुन लीजिए, सब है तो सब है तो सब है तो चुप सुन लीजिए इनकी नीति आयोग क्या बताती है उत्तर प्रदेश के बारे में कि अड़तीस परसेंट जनता गरीबी में जी रही है दूसरा दूसरा आंकड़ा क्या देती है नीति आयोग कि जो गरीबी गरीबी हटाने की गरीबी कम करने की राष्ट्रीय दर है वो उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय दर से कम है तो छह साल से छह साल से उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है आदरणीय योगी जी की सरकार है, ये कर रही है, मैं नहीं कह रहा हूँ, अखिलेश जी नहीं कह रहे हैं और कांग्रेस नहीं कह रही है, इसको नीति आयोग कह रही है, जो इनकी अपनी संस्थाएं हैं अब आती है बात जो आपने जहां से शुरू किया था, मैंने कहा आपने रोक दिया था दस लाख करोड़ रुपए क्या उत्तर प्रदेश सरकार का बजट है क्या इतना?
जी। जी जी जी। जी, जी। जी, जी। जी। जी,
इनसे पूछ लीजिएगा कभी, जब अभी आपकी बारी आएगी बीच में नहीं बोलेंगे ये दस लाख करोड़ रुपए आप लाएंगे कहां से पहला विषय ये दूसरा, दस लाख करोड़ रुपए जब आते हैं तो देने पड़ते हैं देने की स्थिति यह है कि हम अपनी जी डी पी का जो राष्ट्रीय जी डी पी है, उस जी डी पी का लगभग लगभग सौ प्रतिशत उधार ले चुके हैं अपने अपने बैंकों से ये इतनी गंभीर स्थिति होती है किसी भी देश के लिए कि कल को अगर हमारी ही सरकार केंद्रीय सरकार या हमारी जो पी एस यूज हैं, इन्होंने उधार लिया हुआ है अगर ये उधार चुका नहीं पाई, ये शॉर्ट टर्म लोन है, लॉन्ग टर्म लोन भी नहीं है अगर ये चुका नहीं पाई तो हम आप पैसा निकालने जाएंगे तो उसी तरीके से मना कर दिया जाएगा जैसे चीन में मना कर दिया गया और आप भीड़ लगा के जाइएगा तो वही हालत हो जाएगी जैसे चीन में बैंकों के बाहर टैंक खड़ा कर दिया गया तो अगर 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 इतना विकास हो रहा
जी। जी? जी। जी। जी, जी, जी। जी जी, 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 जी। जी।
अगर जो आपको इतनी जी डी पी की चिंता
तो अपने अपने जी डी पी के बराबर सौ प्रतिशत के बराबर
तो आपने अपनी सरकार में क्यों नहीं लाए?
सभ्यता का परिचय दिए महाराज, सभ्यता का परिचय दीजिए।
आपको किसी ने रोका था क्या?
मैं जितनी चीजें बोल रहा हूँ ये आपके आंकड़े हैं, मेरे आंकड़े नहीं हैं ये आपके आंकड़े हैं।
जी,
रोका नहीं था कि कि उत्तर प्रदेश में विकास
आपका रिजर्व बैंक देता है आपका रिजर्व बैंक देता है। आप तो जवाब, अरे भाई, अरे आप चिल्ला रहे हैं, आपके लोग जवाब नहीं दे पाए, सुप्रीम कोर्ट में जवाब नहीं दे पाए कि आपने नोटबंदी क्यों किया आप जवाब नहीं दे पाए सुप्रीम कोर्ट में नोटबंदी क्यों किया
किसी ने रोका नहीं था और दस लाख दस लाख का लक्ष्य, दस लाख उस लक्ष्य को पूरा करने के लिए योगी जी लगातार प्रयासरत हैं।
जी।
योगी जी लगातार प्रयासरत है कि किस प्रकार उत्तर
क्या क्या है, चिल्ला चिल्ला देने से
जी
प्रदेश में केंद्र सरकार की मदद
जनता की समस्या।
ठीक है ठीक है ठीक है रविंद्र भाई, जवाब लेने से जवाब ले लेने।
से।
प्रशांत भाई, भाई जवाब दीजिए, आप लोग क्यों नहीं कर पा रहे भाई काम, एक लोग कह रहे हैं।
जी मैं कह मैं गौरव जी ये लगातार सिर्फ इस बात पर चिंतन कर रहे हैं कि मुंगेरी लाल के हसीन सपने, ये तो ये ना सपने दिखा पाए ना जमीन पे धरातल पे उतार पाए।
जी अच्छा।
हम लोगों ने जनता को सपने भी दिखाए और उनको धरातल पर उतारने का भी कार्य किया।
अच्छा।
आदरणीय मोदी जी ने जब दो हज़ार चौदह में देश के प्रधानमंत्री पद की शपथ ली थी तो उन्होंने कहा था कि इस देश की अंतिम पंक्ति में बैठे हुए व्यक्ति तक विकास की जब तक योजनाओं को नहीं पहुंचा दूंगा तब तक मैं शांति से नहीं बैठूंगा।
हम्म जी जी
इस देश में भ्रष्टाचारियों के ऊपर लगाम जब तक नहीं लगाऊंगा तब तक मैं शांति से नहीं बैठूंगा।
जी जी
और इन दोनों कार्यों को हमारे देश के प्रधानमंत्री मोदी जी और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री आदरणीय योगी जी लगातार बहुत बखूबी कर रहे हैं और उसी का दर्द कांग्रेस के नेताओं में झलकता है।
जी जी अच्छा। और
राहुल गांधी जी भारत जोड़ो यात्रा के लिए निकले हुए हैं।
अच्छा।
राहुल गांधी जी भारत जोड़ो यात्रा के लिए निकले। भाई राहुल जी बतावे हमें, हमारे कांग्रेस के कांग्रेस के प्रवक्ता महोदय बतावे, क्या कर्नाटका, तमिलनाडु, केरला हमसे अलग है क्या?
जी जी ठीक है ठीक, जवाब जवाब ले जवाब ले लो जवाब ले लो अभिमन्यु भाई।
क्या बंगाल बंगाल कश्मीर, गुजरात हमसे अलग है क्या? अगर जो आपको जोड़ना है तो आप बीको को जोड़ने की बात करिए, आप अखंड भारत को जोड़ने की बात करिए।
जी जी अभिमन्यु भाई किसको जोड़ने निकले बताया, पूछ रहे हैं आप, किसको जोड़ने निकले हैं?
देखिए, जहां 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 एक तरफ
मैं वही पूछ रहा हूं इनसे।
जी
नफरत बढ़ाने की बात हो, जहां एक विचारधारा लगातार ये हो कि किस तरह से लोगों को तोड़ा जाए, किस तरह से भेदभाव किया जाए, किस तरह से लोगों के दिलों में नफरत पैदा की जाए, तो उस दौर में राहुल गांधी देश के लोगों को, आमजन को जोड़ने के लिए निकले हैं, प्यार से, मोहब्बत से उनके बीच में पैगाम देने के
जी हम्म जी जी
गौरव जी वो
जी
लिए निकले हैं कि कोई है जो
जोड़ने के लिए नहीं निकले हैं, वो
अच्छा
उनके साथ खड़ा हुआ है, कि गांव का गरीब है जिसे
एक वर्ग विशेष के तुष्टिकरण के लिए निकले हैं।
अच्छा
अस्पताल के लिए अपने बाप को लेके जा
अगर जो मैं कह दूं कि मैं हिंदू हूं,
जी
रहा है, बच्चे को लेके जा रहा है और एम्बुलेंस नहीं मिलती, उस गरीब आदमी के लिए राहुल गांधी वहीं खड़े हुए हैं।
मैं जाकर के अपने मंदिर में पूजा करूंगा, अर्चना करूंगा, ये मेरा सद्भावना का विषय है।
जी
वो किसान है जिसकी जमीन
भारतीय जनता पार्टी ने कभी किसी धर्म विशेष
ठीक है,
की कुर्की होने वाली है,
को लेकर के नहीं कहा कि आप अपनी
सुन
उसके साथ
पूजा पद्धति
लीजिए सुन लीजिए सुन लीजिए, जवाब दीजिए,
राहुल गांधी
पर।
आप जवाब दीजिएगा।
खड़े हैं। नौजवान है जिसे नौकरी नहीं मिली, जो सुबह चार बजे से फौज के लिए दौड़ लगाता है, जिसके लिए अग्निवीर लेकर आए हैं, उस नौजवान के साथ खड़े हैं राहुल गांधी और कह रहे हैं कि हम अग्निपथ योजना को खत्म कर देंगे।
जी जी अच्छा।
उस सरकारी कर्मचारी के साथ है कि जो पुरानी पेंशन लागू करने की बात करता है, कांग्रेस पार्टी कहती है हम पुरानी पेंशन लागू करेंगे, उस महिला के साथ है जिसके साथ जिसके लिए भारतीय जनता पार्टी की नीति बहुत गलत है, उल्टी है, जो महिलाओं के लिए गलत नीति, गलत विचार रखते हैं, ऐसे लोगों को बढ़ावा देने का काम भाजपा में होता है।
ठीक है जी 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 ठीक है
उन लोगों को मुख्य धारा में लाने के लिए जो पीड़ित है, शोषित है, वो राहुल गांधी उनके लिए यात्रा कर रहे हैं।
ठीक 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 है ठीक है ठीक है ठीक है।
अरे आप भी करिए ना, अच्छी बात है, जोड़ने के लिए तो करिए, तोड़ने के लिए क्यों करते हो आप? हमेशा बड़े बड़े नारे क्यों देते हो आप?
आखिरी का आखिरी कमेंट लेता हूँ, आखिरी कमेंट लेता हूँ।
अच्छे काम कीजिए, आपका भी स्वागत है, आप भी आइए भारत जोड़ो यात्रा में।
ठीक है ठीक ठीक है ठीक है ठीक है। रविंद्र भाई आखिरी कमेंट करिए, बताइए जल्दी, तीस सेकंड।
बोले
आ, बोला विकास किया बहुत जब से नरेंद्र मोदी जी आए और आदरणीय योगी जी आए, तो एक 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 बार तो हमारे जी डी पी माइनस तेईस परसेंट हो गई, इतना बड़ा विकास हुआ, और वर्तमान समय में माइनस तीन सॉरी सॉरी तीन परसेंट है, इतना बड़ा विकास हो गया।
जी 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 ठीक है
दूसरा बताया कि भ्रष्टाचारियों पे लगाम कस दी गई है।
जी।
भारत के जितने भी भ्रष्टाचारी थे, नीरव मोदी, मेहुल चौकसी, माल्या, सारे भ्रष्टाचारी भारत छोड़ के भाग गए, सारा पैसा बैंकों का यहाँ लेके, ये भ्रष्टाचार पे लगाम लगाया गया।
जी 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 ठीक, जल्दी जल्दी बोलिए जी।
अंतिम बात करके मैं अंतिम एक एक बात और रह गई है, अंतिम बात करके, ये जो भ्रष्टाचार था ये विकास था।
जी अच्छा
पिछली सारी सरकारों ने काम किया गया था, ये कब तक ये गाते रहेंगे?
जी जी
अपने अपनी आठ साल की उपलब्धियां, प्रदेश में छह साल की उपलब्धियां जिस दिन ये गिना देंगे उस दिन हमारे साथ ये बैठ जाएं, इनके राष्ट्रीय प्रवक्ता बैठ जाएं या इनका कोई राष्ट्रीय अधिकारी बैठ जाए, और मैं इनके आंकड़ों से इनके बताऊंगा कि भारत की जो दुर्दशा इन लोगों ने की है।
जी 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 ठीक ठीक है
तीसरा शब्द इन्होंने कहा अखंड भारत।
जी
अखंड भारत का बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा नेपाल रहा है, विद्रोह पे है, महत्वपूर्ण हिस्सा कोलंबो रहा है, विद्रोह पे है, अखंड भारत का हिस्सा म्यांमार रहा है, वह विद्रोह पे है।
जी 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 जल्दी बोलिए जल्दी बोलिए जी जी
क्या बकवास करते हैं, किसको किसको गफलत में डालते हैं, कैसे नफरत फैलाने की बात करते हैं, किसको ठगने ठगने का प्रयास करते हैं, ये हमारा कहना है।
जी ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है प्रशांत भाई जल्दी तीस सेकंड बोलिए जल्दी। क्या हो जी
गौरव जी, ये लगातार अपनी बातों से इनकार करते हैं, ये अपनी सरकार की उपलब्धियां गिनाने से बचते हैं।
जी जी
भारतीय जनता, मैं बताना चाहूंगा कि भारतीय जनता पार्टी ने इतनी मोटी किताब छपाई है कि हो सकता है दो तीन घंटा हमारे सपा के प्रवक्ता और कांग्रेस के प्रवक्ता को उसको पढ़ने में लगे कि भाजपा सरकार की उपलब्धियों को लेकर के।
अच्छा, अरे बाप रे बाप, बड़ा लंबा किताब छपा है भाई जी।
भारतीय जनता, मैं मैं बताना चाहूंगा कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार जब से आई है
वही विकास है, वही विकास है। <laughs>
अच्छा अच्छा, पढ़ लीजिएगा, आप, आपको दी जाएगी, पढ़िएगा भाई
उसने गरीब व्यक्ति के लिए चिंतन किया है। और गौरव जी,
पढ़ेंगे पढ़ेंगे।
जी।
यदि भारतीय जनता पार्टी की सरकार में गरीब खुश ना होता
<laughs>
अच्छा
तो लगातार इतने प्रचंड बहुमत से हमको जिताने का कार्य न करता।
जी बिल्कुल जी
अगर जो हमारे देश के अंतिम पंक्ति में बैठा हुआ व्यक्ति, वो सामान्य व्यक्ति जिस तक कभी इस देश की कोई भी योजनाएं नहीं पहुंची थी, उन सभी लोगों ने भारतीय जनता पार्टी में भरोसा जताया।
जी जी ठीक है जी, हो गया
अडानी अंबानी,
हो गया, ठीक है ठीक है
आदरणीय योगी जी में, आदरणीय
अडानी
ठीक है
मोदी जी मोदी जी में
अंबानी पे योजनाएं नहीं
ठीक है ठीक है, हो
भरोसा जताया।
पहुंची थी आपकी।
गया हो गया हो गया,
समाजवादी पार्टी के पास तो कहने के लिए कुछ है ही नहीं।
क्या ठीक है ठीक है, हो गया। आप सभी मेहमानों का ठीक है, हो गया, ठीक है, हो गया हो गया हो गया हो गया हो गया हो गया,
ये लोग ये लोग दस साल की सरकार तक साथ में जुड़ करके सिर्फ और सिर्फ
हम दो
चलो
भ्रष्टाचार करते
हमारे दो।
ठीक है ठीक है ठीक है।
रहे।
आप सभी मेहमानों को इस कार्यक्रम में जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो यहाँ पर चर्चा थी इंवेस्टर समिट जो कि होने वाली है फरवरी में, उसके लिए यहाँ पर मुख्यमंत्री अपने मंत्रियों के साथ अंतर्राष्ट्रीय शहरों का दौरा करेंगे और दस लाख करोड़ का इस बार लक्ष्य रखा गया है इंवेस्टर समिट के लिए। आमंत्रित करेंगे निवेशकों को कि उत्तर प्रदेश में आए, यहाँ पर सारी सुविधाएं आपको दी जाएंगी, बेहतर व्यवस्था की, प्रबंधन की और सिंगल विंडो सारी सुविधाओं की। खैर, इंवेस्टर समिट आने वाली है और ये दौरा भी बीस दिसंबर ख़त्म हो जाएगा। आने वाले समय में कितना इन्वेस्टमेंट आएगा, कितना विकास होगा, वो फिलहाल भविष्य के गर्भ में निहित है। पर एक बात तो सत्य है कि अगर प्रयास करते हैं तो कुछ बेहतर परिणाम आते हैं, अगर प्रयास ही नहीं होंगे तो परिणाम आएंगे कैसे। और जैसे अगर आप संघर्ष करते हैं तभी सत्ता मिलेगी, अगर आप प्रयास करते हैं तभी बदलाव होगा, अन्यथा जो स्थिति है वो हमेशा चलती रहेगी। तो आज की चर्चा में इतना ही, नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।
राजनीति से जुड़ी।